दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि काउंटर ट्रेड कैसे यूज़ करते हैं और स्पेशली काउंटर ट्रेड कहां पे यूज़ की जाती है, इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। एंड इससे पहले एक और चीज़ बता देता हूं, मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से लाइक अगर मान लीजिए हमारे पास में lower zone like low zone आ जाता है किसी चीज़ का, हमारे पास में हाई जोन आ जाता है और हमारे पास में एक इंफॉर्मेशन आ जाती है कि हमारा मैग्नेटिक जोन, मैग्नेटिक जोन होता है कि प्राइस वहाँ तक आएगा ही आएगा। कैसे काम करना है इसके ऊपर मैंने ये चीज़ बताई है आपको, कहाँ पे बताई मैं आपको दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में आप क्या करेंगे, लाइक जैसे वीडियो चल रही है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो यहाँ पे फर्स्ट में आपको दिखाई देगा कि use this link how to use trade zone. बहुत ही ईजी है, आप यहाँ पे जाओगे, क्लिक करने के बाद में इसको ओपन करोगे एंड ओपन करने पे मैंने यहाँ पे एक 56 मिनट की 3 वीडियोस में एक्सप्लेन किया है। उस एक्सप्लेनेशन को आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि किस तरीके से काम किया जाता है। जाइए चेक कीजिए एंड उसके अंदर कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो क्वेश्चन मुझे रिप्लाई कीजिए। अब जैसे कि इस वीडियो को आप कंटिन्यू कर रहे हो तो कंटिन्यू करने के बाद में आपको ये बात ध्यान रखना है कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्पेशली काउंटर ट्रेड के बारे में, और काउंटर ट्रेड जो यूज़ होती है वो कहाँ पे यूज़ होती है, वो यूज़ होती है Forex market में। अब Forex market में यूज़ होती है तो हम इंडियन मार्केट में इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखो मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, काउंटर ट्रेड हम ना तो निफ्टी के अंदर यूज़ कर सकते हैं, ना ही हम बैंक निफ्टी के अंदर यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग हैं ऐसे जो करने की कोशिश करते हैं, लाइक कि मैंने तो कर लिया, हमने तो कर लिया करने वाला, बट मुझे पता है कि Forex market में ही क्रिप्टो लाइक मार्केट होती है उसमें भी नहीं होता है, लाइक निफ्टी बैंक निफ्टी भी होती है उसमें भी नहीं होता है। इसी तरीके से स्टॉक्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी आप काउंटर ट्रेड यूज़ नहीं कर सकते। काउंटर ट्रेड अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो Forex market और इंडियन मार्केट में अगर आप काम करना चाहते हो तो केवल और केवल एक ही ऐसा पेयर है जो काउंटर ट्रेड करने की परमिशन आपको अलाउ करता है, जो कि है यूएसडी आईएनआर। आइए समझते हैं कैसे इस पे काम करते हैं, किस तरीके से अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर किया जाता है, वो ध्यान से समझ लीजिएगा। देखो नाम से पता लग रहा है काउंटर ट्रेड। काउंटर ट्रेड दो तरीके से हो सकती है। या तो हम अपनी पोजीशन को, मान लो हमने कोई पोजीशन बाय बनाई हुई है और हम चाहते हैं कि एक सेल पोजीशन भी एक्टिवेट कर दी जाए, बट लॉजिक यहाँ पे आता है कि क्या सोचकर हम इस चीज़ को करना चाहते हैं। पहला कॉन्सेप्ट हमारे माइंड में क्लियर होना चाहिए। कॉन्सेप्ट ये है कि हमारा ट्रेंड क्या है। अगर हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई नहीं है देन डेफिनेटली हमें काउंटर ट्रेड करने में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। दूसरी चीज़ हमें पता होना चाहिए कि कैसे हमें उस पर फाइंड आउट करना है कि वहां पर हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है, लाइक हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है। थर्ड कंडीशन हमें ये बात ध्यान रखनी है काउंटर ट्रेड करने के लिए कि हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट नोट है क्या वो स्पॉट प्राइस पे काम करता है या फिर फ्यूचर प्राइस पे काम करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर हम इंटरनेशनल मार्केट में बात करें तो वहाँ पे कोई लाइक एक्सपायरी नहीं होती, वहाँ पे कोई ऐसा ड्रामा नहीं होता कि इस महीने के बाद एक्सपायरी हो जाएगी और आपको वहाँ से काम बंद करना पड़ेगा। बट इंडियन मार्केट में थोड़ा सा ही कह सकते हो कि फ्यूचर्स में काम होता है, तो फ्यूचर्स जो है लाइक 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने, 8 महीने, 10 महीने, अब कौन से फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम करना है ये बात आपको समझनी है। देन उसके बाद में एक और पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट आ जाता है, आपको ये बात भी ध्यान रखनी है कि risk management, ठीक, ये सबसे कीमती हो जाता है अगर हम ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं। काफ़ी लोग गलती क्या करते हैं कि बहुत बड़ी क्वांटिटी के अंदर ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, वहाँ पे वो लोग फंसना तय है। तो सबसे पहली बात हम आज यहाँ पे बात कर लेते हैं यूएसडी आईएनआर के ऊपर किस तरीके से आप लोग काउंटर ट्रेड कर सकते हो और क्या आपके लॉजिक होना चाहिए। देखो काउंटर ट्रेड दो तरीके से होती है। फर्स्ट will be आप इंट्राडे लेवल पे कर रहे हो, ठीक, आप इंट्राडे लेवल पे काउंटर ट्रेड करने की कोशिश कर रहे हो कि भाई आपका जो आज का लो प्राइस है, आज का आपका जो हाई प्राइस है, बीच में मान लीजिए मैग्नेटिक जोन है। फिर कहता हूं मैग्नेटिक जोन वो जोन, जोन होता है जहां पे प्राइस के आने की हाई प्रोबेबिलिटी होती है, ये बात ध्यान रखो। तो अगर मान लीजिए आपने लो प्राइस पे एंटर किया, तो एंटर करने के बाद प्राइस अगर ऊपर की तरफ आ जाता है और अपने हायर जोन तक आ जाता है, तो उस कंडीशन में आपने मान लीजिए कोई पोजीशन बाय बनाई हुई है, तो उसके अगेंस्ट आप काउंटर में एक सेल पोजीशन एक्टिवेट करोगे और कहते हो कि कल मार्केट अगर मेरी नीचे की तरफ वापस खुलती है तो मैं सेल वाली साइड पर प्रॉफिट गेन कर रहा हूँ और बाय वाली ट्रेड को फिर से खुला छोड़ दूंगा। क्यों खुला छोड़ दूंगा? Reason number one, trend will be in upside. ठीक है, तो ये बात हम ध्यान रखते हैं। अब ये इंट्राडे पे कैसे किया जाता है, मैंने अभी भी आपको बताया कि आप क्या करेंगे, यहाँ जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जाने के बाद में आपको यहाँ पे एक लिंक दिखाई देगी, लाइक यहाँ पे इसको जाके कंटिन्यू कर सकते हो, आपको पता लग जाएगा कैसे इसको इंट्राडे पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं, क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए। हम बात करते हैं अभी यहाँ पे किस चीज़ को लेकर कि इंट्राडे छोड़ो, हम यहाँ पे बात करना चाहते हैं मंथली कैसे यूज किया जा सकता है। ठीक, हम मंथ पे कैसे कर सकते हैं और ये मंथ पे क्यों करना चाहते हो आप समझो। मंथ पे अगर आप काम करते हो तो आपको क्या फ़ायदा हो सकता है। अगर कोई इंसान जॉब कर रहा है तो उसको डेली डेली का बार बार देखने की कोई टेंशन नहीं होती, जबकि इंट्राडे में भी उसको कोई टेंशन नहीं होती, वहाँ पे सपोर्ट किया जाता है। मार्केट खुलने से पहले ही आपको 8:45 के ऊपर ही पता लग जाता है कि क्या हो सकता है, कहाँ तक मार्केट जा सकती है, क्या एक पर्टिकुलर रेंज हो सकती है, और इतना भी कुछ पता लग जाए तो एक जॉब करने वाले इंसान के लिए उससे अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती। मंथली के ऊपर अगर आप काम करना चाहते हो ना, तो ये बात ध्यान रखो, आपको कोई ज़्यादा टेंशन नहीं आएगी। आप लॉन्ग टर्म के अंदर सोच पाओगे कि ओवरऑल चल क्या रहा है, कैसे काम करना है, वो सारी चीज़ें देख पाएंगे। इनके लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। सबसे पहली ज़रूरत पड़ेगी हमें एनएसई वेबसाइट की। एनएसई वेबसाइट पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं भाई मंथ का चार्ट ओपन करते हैं। मंथ का चार्ट ओपन करने पर ये बात और ध्यान रखिए, जैसे प्राइस मान लीजिए अभी 83 चल रहा है, 83000 ये चल रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ पे देखेंगे 832500, लाइक जो हमारी स्ट्राइक प्राइस होनी चाहिए वो वो नहीं होनी चाहिए कि बीच में 1250 वाली होनी चाहिए। हम यहाँ पे 25 पैसे के गैप के साथ में ही काम करने वाले हैं। चलो यहाँ पे देखते हैं ऐसे करके, एंड 82.5000, ठीक है, इसी तरीके से 82.2500, ठीक है। सो हमें ध्यान रखना है, पहले तो हमें स्ट्राइक प्राइस जो चूज करनी है वो कितनी, 25 पैसे की गैप के साथ काम करनी है। दूसरी चीज काउंट करनी है, मान लीजिए मैंने देखा कि मेरा फर्स्ट अभी प्राइस चल रहा है कि भाई 82.85 मेरा प्राइस चल रहा है, और मैं फिर कहता हूँ अभी हम बात कर रहे हैं मंथ के बेसिस पे, इंट्राडे में कैसे करते हैं ना, कैसे काम किया जाता है वो मैं बताया मैंने आपको, नीचे लिंक पे जाके आप चेक कर सकते हो बहुत ईजिली। अभी की बात करें तो हम मंथ की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हमने देखा कि हमारा सपोर्ट नंबर वन जो है, लाइक सपोर्ट नंबर वन हमारा ये काउंट हो रहा है, सपोर्ट नंबर टू हमारा ये काउंट हो रहा है और सपोर्ट नंबर थ्री हमारा ये काउंट हो रहा है। तो इस कंडीशन में हम क्या-क्या कर सकते हैं। देखो, अगर आप मंथली बेसिस पे काम करना चाहते हो ना, तो आपको अपने फंड को बांट लेना चाहिए। 80% फंड को पीछे रखो, 20% फंड को आप यूज़ कीजिए। और अगर आप मंथली बेसिस पे लाइक ऑप्शंस में भी काम करना चाहते हैं तो हो सकता है कि 20% को आप लाइक ऑप्शन में यूज़ करें और 20% को फ्यूचर में, और 60% फंड जो है फिर भी वो आपका बैक साइड में बचा होना चाहिए, ताकि आने वाले नेक्स्ट जो सपोर्ट जोन होंगे वहाँ पे आप अपनी एंट्री करें और एंट्री करने के बाद में आपका जो बाय प्राइस है उसको नीचे की तरफ लाएं और नीचे से जब ऊपर की तरफ प्राइस वापस ऊपर जाए तो उस कंडीशन में आपके पास में फंड भी अवेलेबल हो एंड आपको लॉसेज जो है वो कम से कम देखने के लिए मिले। अब यहाँ पे करना क्या है, आपने मान लीजिए 828500 पर फर्स्ट एंट्री की, आपने 10 लॉट के अंदर बाय पोजीशन एक्टिवेट की, तो आपका टारगेट होगा कि भाई मंथली बेसिस पे काम कर रहे हैं तो फर्स्ट टारगेट हमारा क्या रहेगा, 83 रहने वाला है। 83 हमारा फर्स्ट रेजिस्टेंस जोन काउंट होने वाला है। दूसरे तरीके से देखा जाए, अगर रेजिस्टेंस नंबर टू की बात करें तो ऊपर की तरफ देखा जाएगा R two, then resistance number three की बात करें तो आर थ्री देखा जाएगा। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जैसे ही कोई रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो तुरंत वो सपोर्ट काउंट हो जाता है। अगर मेरा यहाँ पे मैंने 82, 85 के ऊपर बाय पोजीशन बनाई हुई है और 83 प्राइस आ जाता है तो मैं क्या कर सकता हूँ, अपना प्रॉफिट मैंने बुक किया, या तो मैं ये कंडीशन इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। दूसरी जगह पर मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं कोशिश करूंगा कि भाई मैंने 82.8500 पर मैंने बाय पोजीशन क्रिएट की है। अब क्या है, जब ये ऊपर की तरफ आ रहा है और मुझे 83.0000 मुझे ये पता है कि मेरा रेजिस्टेंस नंबर वन ये है, तो उस कंडीशन में आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ आ रही है और यहाँ से आने पर या तो हाई प्रोबेबिलिटी होगी, लाइक ओपन इंटरेस्ट से आप पता कर सकते हो कि हाईली लाइक यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है हाई रेजिस्टेंस है या वीक रेजिस्टेंस है। अगर हाई रेजिस्टेंस यहाँ पे काउंट हो रहा है और ये यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि वापस यहाँ से रिवर्सल करने की कोशिश करे, और कहाँ तक कोशिश करे, अपने सपोर्ट नंबर वन तक। जो सपोर्ट नंबर वन क्या था, 827500, ये मैं मंथ की बात कर रहा हूँ, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे टाइम आपको थोड़ा देना ही पड़ सकता है, टाइम मतलब अपना शांत बैठना होता है। तो अगर मैं यहाँ पे काउंटर ट्रेड लगाना चाहता हूँ तो काउंटर ट्रेड का रूल क्या कहता है कि भाई मैं यहाँ पे केवल और केवल बाय साइड पे जो ट्रेड है उसको मैं ओपन छोड़ सकता हूँ, कोई भी सेल ट्रेड मैं ओपन एक्टिवेट नहीं करूंगा। पता लगा आपने देखा कि यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन है और आपने यहाँ पे क्या किया, सौ लॉट को सेल कर दिया और आप कल सुबह सो के उठे, आपने देखा 83 ब्रेक हो गया है, अब वो 83.10 जा चुका है प्राइस। अब क्या है, आपको जब वहाँ पे लॉस दिखाई देगा माइनस टेन थाउजेंड रुपीज़, तो मैं नहीं मानता कि आप में से कुछ लोगों की हिम्मत होगी, बाकियों की नहीं होगी कि उस लॉस को बुक किया जाए। क्यों? आपको पता है कि रेजिस्टेंस ब्रेक हो चुका है और रेजिस्टेंस जब ब्रेक हो जाता है देन वो उस कंडीशन में नेक्स्ट न्यू सपोर्ट काउंट बन जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो अभी की बात की जाए तो हम यहाँ पे केवल सेल पोजीशन में एक्टिवेट नहीं करेंगे, केवल बाय ट्रेड पे ऑर्डर लगाएंगे। और कल अगर मार्केट ऊपर भाग भी जाती है तो ऐसी कंडीशन रखेंगे कि हमको लॉसेज होने की प्रोबेबिलिटी ना के बराबर हो। कैसे लॉसेज नहीं होंगे ध्यान से समझना। जो लोग नए हैं ना उनको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, और जो लोग पुराने मेरे चैनल पर देख रहे हैं उनको पता होगा काउंटर ट्रेड का क्या फ़ायदा होता है, क्यों की जाती है। जैसे अब यहाँ पे प्राइस मैंने बाय पोजीशन एक्टिवेट की, मैंने यहाँ पे दस लॉट के अंदर बाय पोजीशन बना ली। चलो जी, यहाँ से लेके प्राइस ऊपर की तरफ आया और मैंने देखा रेजिस्टेंस जोन मेरा ये है, तो मैंने क्या करना है, मुझे फर्स्ट कंडीशन क्या हो सकती है कि मैं अपनी बाय वाली ट्रेड को एग्जिट करूं और एग्जिट करके मेरा कितने का प्रॉफिट हुआ, 85 पैसे से लाइक यहाँ तक का टोटल मिला के 15 पैसे, तो 1500 रुपीज़ का मुझे यहाँ पे प्रॉफिट देखने के लिए मिला और मैं ये बुक कर सकता हूँ। पहली कंडीशन ये रहेगी। दूसरी कंडीशन ये रहेगी कि भाई अगर मैंने सोचो लाइक ये ध्यान रखना, आप अगर काम करते हो काउंटर ट्रेड सोचकर तो ये बात ध्यान रखो मंथली बेसिस पे अगर अभी जनवरी मंथ चल रहा है तो आप क्या कीजिए, फरवरी मंथ का जो है उसके अंदर बाय पोजीशन क्रिएट कीजिए और जनवरी मंथ जो है उसके अंदर सेल पोजीशन एक्टिवेट कीजिए। आप कहोगे ऐसा क्यों, इसके पीछे रीजन ये है कि जनवरी मंथ की बात करूं और फरवरी मंथ की बात करूं तो जनवरी मंथ के अंदर अगर हम सेल पोजीशन एक्टिवेट करते हैं और प्राइस ऊपर भाग जाता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं आती, सिंपल सी बात है। बट अगर हमने यहाँ पे जनवरी मंथ में बाय पोजीशन एक्टिवेट की और प्राइस नीचे भाग जाता है तो हमें जनवरी मंथ में लॉस बुक करना पड़ेगा, जो कि हम नहीं चाहते। तो अगर आप देखोगे तो आपको एक मंथ एक्स्ट्रा यहाँ पे मिल जाता है केवल और केवल फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नोट को चेंज करने पर। अगर कल मार्केट मैंने यहाँ पे बाय किया, ऊपर आई, मैंने क्या किया यहाँ पे बाय जो किया हुआ है ये फरवरी मंथ का किया हुआ है, ठीक है। चलो अभी ऊपर की तरफ गया, जाने पर क्या हुआ, 83 पर मैंने यहाँ पे एक ट्रेड एक्टिवेट की, मैंने सेल ट्रेड एक्टिवेट की। कौन सी ट्रेड एक्टिवेट की, फरवरी मंथ की जगह अब क्या है जनवरी मंथ के अंदर सेम, मतलब 10 लॉट मैंने फरवरी में बाय किए तो सेल मैंने क्या करना है, सेम लॉट करना है। अब यहाँ पे कंडीशन क्या बन सकती है, कंडीशन ये रह सकती है मार्केट में तीन चीजें होती हैं कि मार्केट या तो ऊपर की तरफ जाएगी, कॉमन सी बात है, क्योंकि अगर वो रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देगा तो नया सपोर्ट हमारा 83 काउंट होगा, तो नेक्स्ट हमारा रेजिस्टेंस जो होगा वो 83.2500 पे शिफ्ट हो जाएगा। दूसरी कंडीशन होगी मार्केट साइडवेज हो जाएगी। साइडवेज होने का मतलब है कि मार्केट जहां पे है ना 83 के ऊपर ही, 83 पर ही मार्केट खुल जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली है। तीसरी कंडीशन मार्केट नीचे गिर जाएगी। अब हमें ये ध्यान रखना है कि हम मैक्सिमम कंडीशन में सेफ होने चाहिए। और मैं अगर बोलूँ आपको कि आप तीनों कंडीशन में सेफ होने वाले हो, आप केवल यहाँ पे जो काम ट्रेड डाल रहे हो ना काउंटर ट्रेड के अंदर, ये आपको कह सकते हो एक एक्स्ट्रा गिफ्ट है। किस चीज़ का गिफ्ट है कि आपने नीचे से ऊपर तक का प्रॉफिट तो बुक कर लिया ना। अब ध्यान से समझने की बात है, अगर कल मार्केट वापस लाइक कह सकते हो मार्केट जहां पे है ना वहीं पे खुल जाती है, तो आपको कभी कोई नुकसान होने वाला है? I think not, नहीं होने वाला है, क्योंकि यहां से यहां तक का प्रॉफिट तो आपका लॉक हो चुका है ना। उसी जगह पर आपने जनवरी मंथ के अंदर सेल पोजीशन एक्टिवेट कर दी, तो अगर मार्केट यहाँ पे ही खुल जाती है अगले दिन तो आपको वहां पे कोई भी लॉस नहीं होने वाला। इसी तरीके से दूसरी कंडीशन, मार्केट अगर ऊपर की तरफ भागना चालू कर देती है तो उस कंडीशन के अंदर ध्यान से देखो कि आपने बाय पोजीशन तो बंद नहीं की है ना, बाय तो आपकी खुली एक्टिवेट है, तो बाय में आपको प्रॉफिट होगा। सेम आपने जनवरी मंथ में सेल किया तो आपको यहां से लेकर ऊपर तक का, यहाँ तक का, जहाँ पे भी जाना चाहती है जा सकता है, क्योंकि इसमें जो प्रॉफिट होगा उतना ही यहाँ पे लॉस होगा, तो ये आपस में क्रॉस, आपका जो 1500 का प्रॉफिट था वो तो प्रॉफिट आपको फिर भी मिल ही गया, कॉमन सी बात आती है। तो इस वाली कंडीशन में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, इस वाली कंडीशन में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। रही थर्ड कंडीशन, ये तो आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी वाली कंडीशन है कि कल को मार्केट 83 को रेजिस्टेंस मानते हुए अगर वापस नीचे आ जाती है, लुढ़कना चालू कर जाती है, उस कंडीशन में जो आपका पंद्रह का प्रॉफिट बाय साइड पे था वो प्रॉफिट आप क्या करोगे, शिफ्ट कर दोगे बाय साइड की जगह, अब वो पंद्रह का प्रॉफिट आपको सेल साइड पे दिखाई देगा। और आप तो चाहते ही ये थे ना कि भाई मैं एक अप ट्रेंड वाली चीज के अंदर लाइक बाय साइड पे तो ट्रेड लेने के लिए तैयार हूं, बट मैं सेल साइड पे भी प्रॉफिट गेन करना चाहता हूं, तो काउंटर ट्रेड स्ट्रेटजी उस जगह पे यूज आती है जहां पर आप ये चीज चाहते हो। वरना नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, आपने बाय पोजीशन ली, टारगेट आया, आप एग्जिट कर गए। अब काफी सारे लोग कहेंगे इसका फायदा क्या हुआ, अब जब प्रॉफिट ही लेना था, फायदा ये हुआ कि एक आप अप ट्रेंड वाली चीज के अंदर आपने सेल साइड पे प्रॉफिट बुक कर लिया और बाय वाली ट्रेड जब वापस आपकी उसी पर्टिकुलर प्राइस पे आ जाती है, उसी रेंज पे आ जाती है, तो आप वहां से उसको फिर से खुला छोड़ देते हो कि मालिक ऊपर की तरफ फिर से चले जाओ, हम फिर से वही गेम खेलने वाले हैं। तो इससे हुआ क्या, इससे एक तीर से दो निशाने कैसे लगे, चांसेस ये हुए कि आपने एक बाय वाली ट्रेड में तो प्रॉफिट गेन किया ही किया, जहां पे आप अपने आप को सेफ फील करते हो। दूसरी चीज ये हो गई कि आपने सेल साइड पे प्रॉफिट गेन कर लिया एक अप ट्रेंड वाली चीज में, और अगर सोचो वहां पर वो ऊपर चला भी जाता तो आपकी जेब से कुछ भी नुकसान ना होता। क्यों? क्योंकि बाय ट्रेड तो कंटिन्यू चली रही है, साथ में सेल चालू हो गई, तो उस कंडीशन में ऊपर जो लॉसेज होंगे वो प्रॉफिट के साथ में क्रॉस हो जाएंगे और आपको फिर भी 1500 का प्रॉफिट तो वैसे भी मिलने वाला है, वो तो आप वैसे भी एग्जिट करने वाले थे ना। तो काउंटर ट्रेड अगर आप यहाँ पे यूज कर लेते हो तो उस कंडीशन में आपको ये प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कि आप मार्केट के अगेंस्ट जाकर भी लाइक विदाउट एनी रिस्क, यहाँ पे रिस्क कहाँ हुआ मुझे कोई एक्सप्लेन करे कि यहाँ पे रिस्क क्या है, क्या हो सकता है मैक्सिमम। कल को अगर मार्केट में कहता हूं जहां पे बाय किया था ना उससे भी नीचे खुल जाती है ना, तो आप तो खुशी मनाओगे। क्यों मनाओगे? ऊपर से नीचे तक का, यहां से यहां तक का आप सेल प्रॉफिट बुक करोगे 1500 जो भी आपका आया, आप कहेंगे बाय में लॉस हो रहा है, बाय को तो आप नीचे जाने पे एवरेज कर सकते हो, वो तो आप खुल्लम खुल्ला वैसे भी बाय पोजीशन को लेके चलने के लिए तैयार थे ना, आप तो खुद ही कह रहे थे कि भाई ट्रेंड अप है तो बाय तो मैं लेके चल सकता हूं, तो बाय में तो कोई डरने वाली बात होती ही नहीं है, बट सेल साइड पे आपने वहां पे प्रॉफिट गेन कर लिया। तो ये होता है काउंटर ट्रेड करने का प्रॉपर फायदा। अब अगर बात करें इसी को मैं इंटरनेशनल लेवल पे अगर समझाने की बात करूं, इंटरनेशनल लेवल पे क्या होता है, वहां पे आपका जो भी सॉफ्टवेयर है ना, एम टी फोर या एम टी फाइव जो भी आप यूज कर रहे हो, उसके अंदर क्या चीजें रहती हैं कि बहुत ही ना सिंपल इंडिकेटर्स होते हैं। अगर वहां पे आप 200 डेज मूविंग एवरेज भी लगा दोगे ना और उसको एक प्रॉपर टाइम फ्रेम के ऊपर कि 1 आवर या 4 आवर के ऊपर आप लगा दोगे और कहोगे भाई मैं तो यहाँ पे एल्गो सिस्टम रन करना चाहता हूँ, जैसे ही यहाँ पे लाइक मूविंग एवरेज के ऊपर कैंडल बने तो मैं बाय पोजीशन एक्टिवेट कर देना चाहता हूं, जैसे ही मूविंग एवरेज के नीचे पोजीशन बने तो मैं यहाँ पे सेल एक्टिवेट कर देना चाहता हूं। अगर आप इतनी सी भी स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट कर देते हो तो यहाँ पे भी आप काउंटर ट्रेड के तहत फायदा उठा सकते हो। कैसे, ध्यान से समझो। अगर किसी इंसान ने लाइक यहाँ पे मैं बाय पे इसको हटाता हूँ, अगर किसी ने यहाँ पर एंटर किया, इस वाली कैंडल के ऊपर एंटर किया और एंटर करने के बाद उसने बोला भाई देखो मैं यहाँ से लेके यहाँ तक का ना एक स्टॉप लॉस लगा रहा हूँ, स्टॉप लॉस ऐसा होना चाहिए जो हम लोगों का स्टॉप लॉस लाइक ऐसा ना हो कि टच किया एग्जिट हो जाए। मैंने क्या किया, बेसिकली बता देता हूँ, यहाँ पे बताओ क्या होता है। यहाँ पे आप एक ही चीज के अंदर बाय भी कर सकते हो और एक ही चीज के अंदर सेल भी कर सकते हो। जैसे कि मान लो जीबीपी यूएसडी है, तो ये जीबीपी यूएसडी के अंदर आपने मान लीजिए एक लॉट, मान लीजिए 0.01 आपने वहां पे बाय किया, तो सेम आप 0.01 सेल भी कर सकते हो, ऐसा रहता है वहां पे। मतलब अगर आपको एक ही स्पेसिफिक ऑर्डर कट करना है ना, तो आपको उसी स्पेसिफिक ऑर्डर को कट करना पड़ता है, ऐसा सीन रहता है वहां पे, ठीक। तो मैंने यहाँ पे बाय पोजीशन की और मेरी मान लीजिए लॉट ज्यादा है, तो मैंने बाय पोजीशन की और मैंने बोला भाई मैंने एक यहाँ पे अपना एक काउंटर ट्रेड लगा देता हूँ, ताकि अगर एकदम से कोई सडन मूवमेंट आ जाती है तो मेरी यहाँ पे इससे नीचे अगर प्राइस जाना चालू हो जाए तो मेरा इस पर्टिकुलर गैप से ज्यादा कोई लॉस ही ना हो। तो इस चीज को सेव करने के लिए काउंटर ट्रेड स्ट्रेटजी वहां पे यूज की जाती है। मैक्सिमम टाइम मैं आपको बोलना चाहूंगा, अगर दस बार आप ट्रेड यूज करते हो ना ऐसे करके, तो दस में से केवल और केवल कह सकते हो दो बार ऐसा होता है कि हमारी ट्रेड यहां पर टक एकदम टच होगी और टच होते ही वापस फिर से ऊपर भाग जाए या फिर वो नीचे की तरफ मूवमेंट करना चालू कर दे, तो उस कंडीशन में उस इंसान को केवल उतना ही लॉस होगा जितना उसने यहाँ पे बोला है कि भाई इतना गैप का लॉस मैं देखने के लिए तैयार हूं इस पर्टिकुलर ट्रेड के लिए। तो ये एक बहुत ही सेफ एंड सिक्योर। अब काफी लोग कहेंगे स्टॉप लॉस भी लगा सकते थे, भाई स्टॉप लॉस लगाते तो वो टच करके सीधा ऊपर भागने की प्रोबेबिलिटी होती, और स्टॉप लॉस लगा दिया मान लीजिए, लगाने के बाद आपको लॉस बुक हो गया और वो एकदम ऊपर भाग जाएगा, आप रात के दो बजे सो रहे थे, आपको पता ही नहीं चला क्या हुआ, तो क्या करोगे? कॉमन सी बात है, अगर आप एल्गो सिस्टम रन करोगे ना तो ये स्ट्रेटजी यूज कर सकते हो, बहुत ईजी रहती है फोरेक्स इंटरनेशनल मार्केट के लिए। बाकी इंडियन मार्केट में हम काउंटर ट्रेड को दूसरे तरीके से यूज करते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो मंथ के अलग अलग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नोट के अंदर काम किया जा सकता है। लाइक आप ऐसा नहीं है कि लाइक एक ही कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम करना है, ये चीज़ केवल और केवल यूएसडी एनआर में ही काम करती है, किसी और चीज़ के अंदर आप इसमें काम करने की कोशिश करोगे देन डेफिनेटली वहाँ पे प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि वहाँ पे एक तो फंड बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, दूसरी चीज़ हो जाती है आपका फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नोट अगर देखोगे तो करेंसी के अंदर तो आप दस दस बारह बारह महीने के कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम कर सकते हो, निफ्टी बैंक निफ्टी में आप दो महीने तीन महीने से ज़्यादा में कर ही नहीं सकते हो, स्टॉक्स में आप तीन महीने से ज़्यादा में कर नहीं सकते हो, तो वहाँ पे प्रॉब्लम्स निकल कर आती है। तो ये चीज़ आप कर सकते हो अगर करना चाहो तो, बाकी आपकी पर्सनल चॉइस है। मैंने आपको बताया कि मंथली बेसिस पे, मंथ के बेसिस पे काउंटर ट्रेड करने का ये फायदा रहता है, इससे आप एक अप ट्रेंड वाली चीज के अंदर सेल साइड पे भी प्रॉफिट गेन कर लेते हो। और वैसे भी आपको तो वेट ही करना है ना, सोचो सपोर्ट जोन पे आपने एंटर किया, रेजिस्टेंस जोन तक प्राइस आने का आप वेट ही तो कर रहे हो, यहाँ पे एंटर किया, आने का वेट कर रहे हो, और वेट करने के बाद में क्या हुआ, यहाँ से यहाँ तक आया तो आपने अपना प्रॉफिट बुक करके ट्रेड एग्जिट कर दी। अब क्या आपको वापस वेट करना है ना नीचे से ऊपर की तरफ जाने का, बट मैं आपको कहता हूं कि आपको वेट करने की जरूरत नहीं है। जब वो ऊपर से नीचे आया ना तब भी आप उसके अंदर पैसा कमा सकते हो, और नीचे से ऊपर जाने पे तो कमाओगे ही ना। तो इस तरीके से एक आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। प्लस इंट्राडे में इसको कैसे करते हैं, मैंने आपको बोला नीचे जाओ डिस्क्रिप्शन में ये लिंक है, और सब के सब जितने भी लोग देख रहे हो जाओ यहाँ पे जाके क्लिक करके इजीली कंटिन्यू करो, और कंटिन्यू करने के बाद में तीनों चीजें मुझे वीडियो देखकर बताओ कि कैसा लाइक आपको पता लगा, क्या आपके दिमाग के लाइक कह सकते हो समझ में आया नहीं आया कि किस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। जाइए डिस्क्रिप्शन वीडियो में नीचे लिंक डाली हुई है, पिन कमेंट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी फर्स्ट लिंक डाली हुई है, यहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो, डायरेक्टली इस पर क्लिक करके कंटिन्यू कर देना।
आपका कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। किसी के माइंड में कोई किसी तरीके कोई क्वेश्चन है तो मुझे बता सकता है। कैसे बता सकता है, ये मेरा नंबर है, इसी के नीचे मैं नंबर डाल देता हूँ। नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे ना आप मैसेज कर सकते हो और पूछ सकते हो। प्लस अगर आप चाहते हो कि करेंसी मार्केट के बारे में सीखना तो ये मेरी वेबसाइट है Explosive Trades dot in. इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, पिन कमेंट में भी लिंक दी है, आप जाके वहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। और बहुत सारी चीज़ें मैं वहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ about currency market, specially Indian market में जो लीगल है, आरबीआई अप्रूव्ड पेयर और सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर के साथ ही काम किया जाता है, जो कि हंड्रेड परसेंट लीगल होता है। स्पेशली हम काम किसमें करते हैं, यूएसडी एनआर के अंदर। तो आप जाके नीचे चेक कीजिए, आपको काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे देखने के लिए अपडेट्स मिल जाएगा। सो इसी के साथ आज की वीडियो बंद करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। अभी के अभी क्या करना है, नीचे जाओ लिंक पे और नीचे जाने के बाद में यहाँ पर जाके आप कंटिन्यू कर सकते हो। ये रही नीचे लिंक, जाइए और कंटिन्यू कीजिए तुरंत अभी की अभी।